जिस राम के नाम पर राजनीती गर्म हो रही है उसी राम से जुड़ी पौरानिक नदी तमसा आज अपने अस्तित्व की तालाश में किसी भागिरत का इंतिजार कर रही है मढः और विशुही नदी के संगम से निकली कई धार में किस थलो को चोड़ने वाली तमसा नदी आज नाले में तबदील हो गई है गंदगी और प्रदुशन का प्रभाव इस गदर बढ़ गया कि जिस नदी में इस नान कर लोग कभी मोख्ष प्राप्त करते थे आज लोग उसे सपर्ष करने से कत्राते हैं सरकार ने भी कई योजनाय चलाई लेकिन सब फेल ही रही तमसानदी यहां से निकल कर आजमगर में स्थित दुरवाशा रिसी के आश्रम से होते हुए बहती है यहां के लोगों का कहना है कि इसमें स्नान से मोख्ष मिलता है लेकिन अबिस्नान तो दूर लोग छूना भी कवारा नहीं समझते यहां के लोगों ने प्रशासन से कई बार इसके बचाव की गुहार भी लगाई शिकायते भी की लेकिन हुआ कुछ भी नहीं यहां मुच दायनी नदी अपने बदहाली पर आशू बहा रही है आखिर इसके इस हालात का जिम्मेदार कौन है हम राग चोधरी एटीव भारत अमबेट कर नगर